दोस्तों, क्या आपके भी हाथ पैरों की या फिर गर्दन की सन टैन बिल्कुल भी नहीं जा रही है? तो दोस्तों आज की video आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है। तो दोस्तों आज मैं बताऊंगा कि आप अपने हाथ पैरों का Manicure Pedicure किस तरह से कर सकते हो। कहीं का भी कालापन है दोस्तों और आप अपनी स्किन को बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत बना सकते हो सिर्फ इन दो चीज़ों से। इसमें क्या ऐड करने वाला हूँ वो मैं आपको आगे बताऊँगा। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोंटी, स्वागत है आप सभी का Monty's Lifestyle चैनल पर। दोस्तों तो दोस्तों ये है मेरे पास क्लिनिक प्लस शैम्पू और ये हल्दी। तो दोस्तों इसके लिए बनाने के लिए दोस्तों हमें यहाँ पे चाहिए एक साफ सा बाउल, जो कि मैंने यहाँ पे लिया है। और इसमें दोस्तों मुझे यहाँ पे चाहिए हल्दी, जो कि दोस्तों मैं लूँगा यहाँ पे आवा हल्दी। अगर आपके पास आवा हल्दी नहीं है तो आप लोग किचन वाली भी हल्दी ले सकते हो। यहाँ पे दोस्तों मैंने हाफ टी स्पून हल्दी ली है। हल्दी हमारी स्किन के ऊपर रेसिस होने से बचाती है, उसमें एंटी ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज़ होती है जो हमारी स्किन में एक नई चमक लेके आती है। और दोस्तों साथ ही हमें चाहिए यहाँ पे क्लिनिक प्लस शैम्पू। शैम्पू दोस्तों कोई सा भी हो, मैंने यहाँ पे क्लिनिक प्लस लिया है एक रुपये वाला। ये दोस्तों जितना कि ये हमारे बालों को वॉश करने में काम आता है उतना ही दोस्तों हमारी ये मेल टेनिंग को निकालने में काम आता है, यानी कि दोस्तों हमारी स्किन के ऊपर अच्छा काम करता है। आप लोग अगर इसके साथ में अगर यूज़ करोगे तब। तो दोस्तों ये जो जादुई पैक बनने वाला है वो आप लोग देखकर भी हैरान रह जाओगे। सच बता रहा हूँ, इसे अच्छे से मिक्स करना है। इसमें लास्ट एंड फाइनल इंग्रेडिएंट जो डालना है दोस्तों वो बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। और जो हमारे हाथ पैरों का कालापन होता है, यानी कि जो हम Manicure Pedicure बहुत ज़्यादा पैसे खर्च करके करवाते हैं, तो आज हम दोस्तों मात्र इन तीन चीज़ों को मिला करके Manicure Pedicure करके दिखाएंगे। आपकी आंखों के सामने इसका रिजल्ट होगा गाइस। तो इसी तरह से मिक्स करना है आपको, तब तक अच्छे से मिक्स करना है जब तक ये अच्छे से मिक्स ना हो जाए गाइस। तो इसमें जो दोस्तों लास्ट एंड फाइनल इंग्रेडिएंट हमें ऐड करना है यहाँ पे दोस्तों लेमन का रस, यानी कि नींबू का रस। यहाँ पे दोस्तों नींबू हमारी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होता है, तो इसकी दोस्तों हमें कुछ ही ड्रॉप चाहिए। यहाँ पे आठ से दस लेमन की ड्रॉप चाहिए। अगर ये आपको सूट नहीं करता है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हो, इसकी जगह आप टमाटर का रस भी ले सकते हो। तो मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया ये नींबू का रस। नींबू का रस दोस्तों हमारी मेल टेनिंग को निकाल के बहुत ही अच्छा वर्क करता है। इसे पाँच से छः मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। जब ये दोस्तों अच्छे तरीके से घुल मिल जाएगा तो दोस्तों ये हमारे पाँच से छः मिनट यहाँ पे हो चुके हैं। तो चलिए मैं इसको लगा के दिखाऊंगा अपने हाथ पैरों के ऊपर किस तरह से इसे लगाना है। तो दोस्तों आप इसे नाइट में अगर यूज़ करोगे तो काफ़ी अच्छे रिजल्ट होते हैं। हल्दी वाला कोई सा भी पैक हो नाइट में ही लगाना चाहिए। तो मैं यहाँ पे दोस्तों अपने ब्रश की हेल्प से इसको लगाऊंगा, आप चाहें उंगली की उंगली की हेल्प से भी इसको लगा सकते हो। तो इसी तरह से दोस्तों आपको लगाना है, यानी कि एक मोटी सी लेयर में पूरे शरीर के ऊपर लगा सकते हो या फिर नेक पे, गर्दन पे, जहाँ पे भी आपका कालापन है वहाँ पे इसे लगा सकते हो। तो जैसे कि दोस्तों सनटैन हो जाती है, सनटैन जाने का नाम ही नहीं लेती है, तो इसे आप लगाइए तो आपकी सनटैन जो है ना ऐसे गायब हो जाएगी, कभी थी ही नहीं गाइस। सच बता रहा हूँ, एक बार यूज़ करके और अपना फीडबैक दोस्तों मेरे साथ ज़रूर शेयर करना। सो, यहाँ पे दोस्तों मैंने इस तरह से लगा लिया है, आप लोग देख सकते हो। और इसे अच्छी सी मोटी सी लेयर में ही लगाना है गाइस, जहाँ पे भी आप लगाते हैं वहाँ पे इसे अच्छे से लगाइए।
और उसे दोस्तों कम से कम 10 से 5 मिनट के लिए ऐसे हम छोड़ देंगे लगा करके, जैसे मैं यहाँ पे छोड़ रहा हूँ गाइस। और उसी के बाद में जस्ट हमारे जैसे कि 10 से अगर 5 मिनट अगर हो जाए ना, तो हमें हल्के हल्के हाथ से गोल गोल सर्कुलर मोशन में मसाज करनी है, जो कि दोस्तों यहाँ पे हमारे 10 मिनट हो चुके हैं। तो फिंगर टिप्स की हेल्प से अब मैं इसे मसाज करूँगा, या फिर जो लेमन का पील है ना उसी से भी आप कर सकते हो। तो जैसे हम इसको रब करेंगे वैसे इसका कलर चेंज होता जाएगा गाइस, और ये हमारे हाथ पैरों की मेल टेनिंग को काट के निकालेगा, बाहर करेगा और एक अच्छी सी चमक लेकर आएगा, एक खूबसूरत सा चेहरा जो कि आप देखकर चौंक जाएंगे। सो देखिए गाइस, यहाँ पे मैं अच्छे से मसाज कर लूँगा इसको और उसके बाद मैं आपको वॉश करके दिखाऊंगा। तो एक बार के लगाने का रिजल्ट तो गाइस मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा। जब आप इसे दोस्तों कंटिन्यू इस्तेमाल करोगे तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलेगा। आप लोग देख सकते हो दोनों हैंड में फ़र्क देख सकते हो गाइस। आप कहते हो लगा के नहीं दिखाते, मैं लगा के यहाँ पे दिखा रहा हूँ। दोनों हैंड में आप लोग अंतर देखिए। सच में गाइस इतना कमाल का ये इफेक्टिव बन के तैयार है ना, तो काफ़ी अच्छा इससे रिजल्ट मिला है। तो उम्मीद करता हूँ video थोड़ा सा भी अगर आपको पसंद आता है तो इस video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसे और भी अच्छे वीडियोस देखने के लिए। सबसे पहले फिर मिलेंगे नेक्स्ट video में, तब तक के लिए नमस्कार, tata and bye bye, thank you दोस्तों।